फ्रेंड्स, मैं Abhishek Joshi, electrical engineering Birla group of companies. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे Transmission line में होने वाले Sag के बारे में। आज मैं आपको बताऊंगा कि Transmission line में जो Sag हमें देखने को मिलता है इसको टेक्निकली डिफाइन कैसे किया जाता है। अगर कोई आपसे ये पूछे कि Transmission line के Sag को डिफाइन करिए तो प्रॉपर वर्डिंग्स में इसको किस तरीके से डेफिनेशन इसकी देनी चाहिए ये भी मैं आपको बताऊंगा। और Transmission line में Sag का इंपॉर्टेंस क्या होता है, क्या Transmission line में Sag होना अच्छा है या Transmission line में Sag नहीं होना चाहिए। अगर हम Transmission line में बिल्कुल भी Sag अलाउ नहीं करें, पूरी स्ट्रेट Transmission line अगर हम लोग लगाएं तो उससे क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती है। Transmission line में जो Sag हम देखते हैं ये Sag कौन-कौन से फैक्टर्स पर डिपेंड करते हैं, ये सारी चीज़ें आज हम लोग देखने वाले हैं इस वीडियो में। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहली बात तो यही आती है कि Sag को प्रॉपर वर्डिंग्स में डिफाइन कैसे किया जाए। अगर कोई आपसे ये पूछता है कि Transmission line में होने वाले Sag को डिफाइन करिए तो आप उन्हें ये नहीं बोल सकते कि दो Transmission टावर के बीच में जो Transmission line झूलती हुई जाती है उसको बेसिकली हम लोग Sag कहते हैं। इन वर्डिंग्स में अगर आप रिप्लाई करेंगे तो वो सही तरीका नहीं होगा। आपको प्रॉपर टेक्निकल वर्डिंग्स पता होना चाहिए ताकि आप एक सूटेबल वर्डिंग्स का यूज़ करके Sag को प्रॉपरली डिफाइन कर पाएँ। तो दोस्तों ये डायग्राम को देखिए, इस पिक में दो Transmission टावर के बीच का जो डिस्टेंस है उसको स्पैन कहा जाता है। देखिए ये सारी जो टेक्निकल वर्डिंग्स है ये आपको ध्यान में रखनी है, ये आपको पता होनी चाहिए कि दो Transmission टावर के बीच का जो डिस्टेंस है इसको हम स्पैन कहते हैं। अब Transmission टावर का जो टॉप मोस्ट पोर्शन है, जिस पोर्शन पे आप Transmission line को लगाएंगे उस पोर्शन से लेकर Transmission line का जो बॉटम मोस्ट पोर्शन है इस डिस्टेंस को हम लोग Sag कहेंगे। जैसे इस डायग्राम में भी आप देख रहे हैं कि जो टॉप मोस्ट पोर्शन है आपके टावर का, जहां पर हमने Transmission line को लगाया है, वहां से लेकर Transmission line का जो बॉटम मोस्ट पोर्शन है इस पोर्शन को हमने Sag कहा है। और आपके Transmission line का जो बॉटम मोस्ट पोर्शन है वहां से लेकर आपका जो ग्राउंड है इसके बीच का जो डिस्टेंस होता है उसको ग्राउंड क्लियरेंस कहा जाता है। अब दोस्तों एक सवाल ये भी आता है कि Transmission line में Sag की इंपॉर्टेंस क्या है, Sag को इतनी इंपॉर्टेंस आपके Transmission में क्यों दी जाती है। तो देखिए अगर आप Transmission line में जब आप कंडक्टर्स लगाएंगे, जब आप Transmission line को कनेक्ट करेंगे अपने दो टावर के साथ, और अगर आपने बिल्कुल भी Sag अलाउ नहीं किया, अगर आपकी Transmission line पूरी स्ट्रेट माउंट होती है दो टावर्स के बीच में, तो उस वजह से आपके जो Transmission के कंडक्टर्स है इसमें स्ट्रेस डेवलप होगा। ये दोस्तों इसलिए होता है क्योंकि जब भी हम Transmission line से हाई अमाउंट ऑफ पावर को ट्रांसमिट करते हैं तो Transmission line में ऑसिलेशंस प्रोड्यूस होते हैं। मैंने एक वीडियो बनाया था कि Transmission line में हम लोग डैम्पर्स का यूज़ क्यों करते हैं। इस वीडियो को आप देखिएगा, इस वीडियो में मैंने बहुत ब्रीफ में डिस्क्राइब किया है कि Transmission line में जो ऑसिलेशंस प्रोड्यूस होते हैं ये ऑसिलेशन किन रीजन से प्रोड्यूस होते हैं और उसके वजह से आपके Transmission line में, आपके Transmission टावर्स में किस तरीके से टेंशन प्रोड्यूस होता है, स्ट्रेस डेवलप होता है।
जिसके वजह से Transmission Lines टूट भी सकती है और उसमें वेयर एंड टीयर भी हो सकते हैं। ये सारी चीज़ें मैंने इस वीडियो में डिस्क्राइब की है। पर Transmission line में हम लोग Sag को इंपॉर्टेंस इसलिए भी देते हैं, Transmission line में Sag का होना इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आप Transmission line में Sag बिल्कुल भी अलाउ नहीं करेंगे तो उस वजह से आपका जो Transmission कंडक्टर है इसमें वेयर एंड टीयर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे, क्योंकि जब भी Transmission line में आप हाई अमाउंट ऑफ पावर को ट्रांसमिट करेंगे तो आपके Transmission line में ऑसिलेशंस होने वाले हैं और इस ऑसिलेशन से आपके Transmission line में वेयर एंड टीयर हो सकते हैं, आपकी Transmission line कोलैप्स कर सकती है, या आपकी Transmission line जिस दो क्रॉस आर्म पर आपने लगाई है, जो Transmission टावर्स पर आपने लगाई है, उसमें भी टेंशन डेवलप होने से वेयर एंड टीयर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसलिए अगर कोई आपसे ये पूछे कि Transmission line में Sag होना अच्छा है या अच्छा नहीं है, तो इसका जवाब ये होगा कि Transmission line में Sag बिल्कुल होना चाहिए, तभी आप Transmission line में होने वाले जो टेंशन है, जो स्ट्रेस डेवलप हो रहा है, उसको आप मैनेज कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं और जो Transmission टावर्स है इस पर होने वाले स्ट्रेस को भी आप कंट्रोल कर पाएंगे। बट दोस्तों यहाँ एक बात आपको ध्यान में रखनी है कि Sag होना चाहिए Transmission line में, ये बात तो सही है, पर अगर Sag बहुत ज़्यादा हो जाए तो उसके वजह से Transmission line में स्विंग हमें देखने को मिलता है। देखिए जब भी विंड की स्पीड बहुत ज़्यादा होती है तो उस वजह से आपकी जो Transmission line है इसके ऑसिलेशंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, इसमें स्विंग हमें देखने को मिलता है। जब भी आपकी transmission line high wind speed के वजह से स्विंग प्रोड्यूस करती है तो उसके वजह से चांसेस रहते हैं कि दो Transmission line आपस में कॉन्टैक्ट फॉर्म करें और आपकी Transmission line शॉर्ट हो जाए। इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए Transmission में डैम्पर्स का यूज किया जाता है। तो कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि Transmission line में Sag बिल्कुल होना चाहिए, पर यह Sag ना ही बहुत कम होना चाहिए ना ही बहुत ज़्यादा होना चाहिए। अगर Sag बहुत कम होगा, अगर Transmission line पूरी स्ट्रेट जाएगी दो टावर्स के बीच में, तो उस वजह से आपके Transmission कंडक्टर पर स्ट्रेस प्रोड्यूस होगा, टेंशन डेवलप होगा। और अगर आपके Transmission line में Sag बहुत ज़्यादा है तो विंड स्पीड के वजह से Transmission line का स्विंग बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। इसीलिए जो स्पैन है, ये स्पैन बहुत प्रॉपरली, बहुत स्पेसिफिकली इसको कैलकुलेट किया जाता है, ना ही ये बहुत कम रहना चाहिए ना ही ये बहुत ज़्यादा रहना चाहिए। अब दोस्तों बात आती है कि Transmission line में हम जो Sag देखते हैं, ये Sag कौन-कौन से फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। तो सबसे पहला फैक्टर तो आता है आपके कंडक्टर का वेट। देखिए Transmission line के जो कंडक्टर होते हैं इसका वेट जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा Sag आपको देखने को मिलेगा। टेक्निकल टर्म्स में आप ये भी बोल सकते हैं कि Transmission कंडक्टर का जो वेट है उससे Transmission line का Sag डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। अब आपके माइंड में सवाल ये आएगा कि Transmission line का जो वेट है, ये वेट तो कॉन्स्टेंट है, एक बार हमने Transmission line लगा दी तो जितना वेट आपके Transmission line का है ये तो उतना ही रहेगा, ये कम ज़्यादा थोड़ी हो सकता है। तो ये बिल्कुल हो सकता है। देखिए जिन रीजन में बर्फबारी होती है, स्नोफॉल होती है, तो जो आपकी स्नो है उसके वेट के वजह से भी Transmission कंडक्टर का वेट बढ़ जाता है। और जैसा कि हमें पता है कि Transmission कंडक्टर के वेट से आपका Sag डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, तो अगर स्नोफॉल बहुत ज़्यादा होती है तो स्नो वेट के वजह से कंडक्टर का वेट बढ़ता है, जिसके वजह से आपको Sag ज़्यादा देखने को मिलता है। सेकेंड फैक्टर दोस्तों होता है स्पैन। स्पैन का मतलब ये होता है कि दो Transmission टावर के बीच का जो डिस्टेंस है इसको हम लोग स्पैन कहते हैं। अब दो Transmission टावर्स के बीच का डिस्टेंस जितना ज़्यादा होगा आपके Transmission line का Sag भी उतना ज़्यादा होगा। अब आपके माइंड में सवाल ये आएगा कि अगर लेंथ बढ़ने के वजह से Sag बढ़ रहा है तो क्यों ना हम लेंथ को कम रखें। तो बहुत सारी ज्योग्राफिकल लोकेशंस ऐसी होती है जहां आप दो Transmission टावर के बीच का डिस्टेंस कम नहीं कर सकते। मान लीजिए एक टावर और दो टावर के बीच में कोई तालाब है, अगर कोई लेक है, कोई नदी बह रही है, तो उस केस में आपको दो Transmission line के बीच का जो डिस्टेंस है, जो दो टावर के बीच का डिस्टेंस है, ये आपको ज़्यादा ही रखना पड़ेगा क्योंकि आप बहती नदी के बीच में टावर माउंट नहीं करेंगे। तो कुछ कुछ लोकेशंस ऐसी होती है जहाँ स्पैन बहुत ज़्यादा होता है और स्पैन ज़्यादा होगा तो आपके Transmission line का जो Sag है वो भी उसके प्रोपोर्शनल में बढ़ जाएगा। तीसरा फैक्टर दोस्तों होता है टेम्परेचर। देखिए, अगर आप किसी बहुत हॉट क्लाइमेट पर वर्क कर रहे हैं, अगर आपकी जो Transmission line है ये ऐसी जगह है जहां टेम्परेचर बहुत ज़्यादा रहता है, अगर गर्मियों के महीने चालू है, तो उस केस में आपके Transmission line का Sag ज़्यादा होगा, क्योंकि एक तो Transmission line में कंटिन्यूसली पावर फ्लो हो रहा है तो उसके वजह से भी आपके लाइन में हीट प्रोड्यूस हो रही है, टेम्परेचर ऑलरेडी ज़्यादा है। ऐसे में अगर एनवायरमेंटल टेम्परेचर भी बहुत ज़्यादा गर्म है तो गर्मियों के दिनों में आपको Sag ज़्यादा देखने को मिलेगा as compare to low temperature. तो टेम्परेचर के साथ भी Sag का डायरेक्ट रिलेशन है, अगर टेम्परेचर बढ़ता है तो Sag भी बढ़ेगा। टेम्परेचर अगर कम रहता है, अगर विंटर के दिन है या ऐसी कंट्रीज है जहां पर टेम्परेचर बहुत कम रहता है, तो वहां पर Sag आपको कंपेरेटिवली कम देखने को मिलते हैं। यहाँ दोस्तों आपके माइंड में ये सवाल भी आ सकता है कि Sag ना ही बहुत कम होना चाहिए ना ही बहुत ज़्यादा होना चाहिए, तो फिर Sag को कैलकुलेट कैसे करें, हम ये कैसे पता करेंगे कि कितना Sag आपको दो टावर के बीच में रखना है। तो इसकी एक कॉम्प्लेक्स डेरिवेशन है, एक कॉम्प्लेक्स फॉर्मूला है। अगर आप इसको कैलकुलेट कैसे करते हैं या जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, इस पर एक सेपरेट वीडियो में हम लोग बात कर लेंगे और उसको कैलकुलेट करके देख लेंगे, अदरवाइज ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा बन जाएगा। तो दोस्तों Sag को टेक्निकली डिफाइन कैसे किया जाता है, Sag कौन-कौन से फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, Sag की इंपॉर्टेंस क्या होती है Transmission कंडक्टर्स के लिए, ये सारी चीज़ें अगर आपको क्लियर हुई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं आपसे मिलता हूं कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.